इस tutorial में मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ कि कैसे हम एरे को रिवर्स करेंगे बिना कोई एक्स्ट्रा स्पेस मेमोरी यूज़ किए हुए। सो, पह, पहले हम समझ लेते हैं कि एरे को रिवर्स करने से क्या मतलब है। तो मेरे को एक एरे दिया हुआ है और मुझे इसे रिवर्स करना है। तो रिवर्स का मतलब ये है कि जो ये जो लास्ट एलिमेंट है ये मेरा फर्स्ट पोजीशन पे आ जाएगा, फर्स्ट एलिमेंट लास्ट पोजीशन पे, सेकंड लास्ट एलिमेंट मेरा सेकंड पोजीशन पे आ जाएगा और सेकंड एलिमेंट मेरा सेकंड लास्ट पोजीशन पे। तो जब मैं इस एरे को रिवर्स कर दूंगा तो मेरा एरे कुछ इस प्रकार होगा कि ये जो लास्ट एलिमेंट है ये फर्स्ट पोजीशन पे आ गया, second last element second position पे, फर्स्ट एलिमेंट लास्ट पोजीशन पे, second element second last position पे। तो आ, ये क्वेश्चन बिगनर्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब हम कोडिंग करना स्टार्ट करते हैं, जब हम नई नई प्रोग्रामिंग स्टार्ट करते हैं तो कई सारी ऑप्टिमाइजेशन, कई सारी चीज़ें हमें पता नहीं होती, वो धीरे धीरे प्रैक्टिस से आती है। तो चलिए हम इसमें देखते हैं कि कैसे हम एरे को रिवर्स करें बिना कोई एक्स्ट्रा स्पेस यूज़ किए हुए। तो हम इसमें टू पॉइंटर्स का यूज़ करेंगे। सो टू पॉइंटर्स से क्या मतलब है, चलिए हम इस कॉन्सेप्ट को एक एग्जांपल लेके समझते हैं कि हमें एक एरे दिया हुआ है और हमें इसे रिवर्स करना है। और मैं हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि एरे को रिवर्स करने का क्या मतलब है। तो उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कि एरे के इंडेक्सेस हमेशा ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं। तो अगर हम इसके इंडेक्सेस लिखें, इस एरे में चार एलिमेंट हैं और अगर इसके इंडेक्सेस लिखें तो ये ज़ीरोथ इंडेक्स से स्टार्ट होगा, तो ये एलिमेंट ज़ीरोथ इंडेक्स पे होगा, ये फर्स्ट पे होगा, ये सेकंड पे होगा, ये थर्ड पे होगा। अब रिवर्स का मतलब ये है कि ये जो एरे एलिमेंट इस इंडेक्स पे है वो इस इंडेक्स पे आ जाएगा और ये वाला जो एलिमेंट है वो इस इंडेक्स पे आ जाएगा। सिमिलरली ये वाला इस इंडेक्स पे आ जाएगा और ये वाला इस इंडेक्स पे आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसमें दो पॉइंटर्स यूज़ करेंगे। हमें पता है कि इसको यहाँ पर ले जाना है और इसको यहाँ पर ले जाना है, तो हम दो पॉइंटर यूज़ करते हैं। एक स्टार्ट जो कि zeroth index, initially zeroth index को पॉइंट करेगा और एंड लास्ट इंडेक्स को पॉइंट करेगा। तो अब एंड क्या है, एरे लेंथ माइनस वन। तो एरे में कितने एलिमेंट है, चार, और वो किसको पॉइंट कर रहा है, थर्ड को। क्यों? क्योंकि एरे के जो इंडेक्सेस हैं वो ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं। तो हम ये नहीं कर सकते कि एंड ना फोर्थ इंडेक्स को पॉइंट करे। क्यों? क्योंकि फोर्थ इंडेक्स तो कुछ होगा ही नहीं उसमें, और इस केस में अगर हम फोर्थ इंडेक्स पॉइंट करेंगे तो हमें array out of bound exception आ जाएगा। ठीक है, इत, इतनी चीज़ क्लियर है। अब उसके बाद क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमें एरे के सारे एलिमेंट्स को रिवर्स करना है, तो हम एक लूप यूज़ करेंगे। लूप वो चाहे फॉर लूप हो चाहे वाइल लूप हो, यहाँ पर मैं वाइल लूप से चीज़ें एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अब वाइल लूप कंडीशन क्या है कि स्टार्ट ना जब तक लेस है एंड से तब तक ये लूप चलेगा। और इस लूप में हम करेंगे क्या कि हमने टेम्प में एक टेम्प वेरिएबल लिया, उसमें जो इस इंडेक्स पे इस एरे के अंदर जो स्टार्ट जो इंडेक्स है उस पर जो एलिमेंट है वो टेम्प में असाइन कर दो। तो स्टार्ट की वैल्यू क्या है? ज़ीरो, तो ज़ीरोथ इंडेक्स पे क्या एलिमेंट है? वन है, तो चलिए हम टेम्प में असाइन कर देते हैं। फिर जो इस इंडेक्स पे है उस पर हमें क्या करना है कि जो एंड इंडेक्स पे जो वैल्यू है उसे कॉपी कर देना है। तो एंड इंडेक्स पे क्या वैल्यू है? नाइन, हमें उसे ज़ीरोथ पे कॉपी कर देना है। हम इसे समझते हैं, एक एरे ड्रॉ करते हैं और यहाँ पर हम करते हैं। तो हमने क्या किया, इस पर कॉपी कर दिया, तो नाइन को हमने इस पर कॉपी कर दिया। अब ये सारी जो स्टेटमेंट स्टेटमेंट्स हैं वो क्या कर रही हैं हम उसे समझ रहे हैं। अब इस वाले पे, अब इस इंडेक्स पे हमें क्या करना है, कॉपी हमें करना है टेम्प की वैल्यू, और टेम्प में क्या था? वन, तो हमने टेम्प पे कॉपी कर दिया, ठीक है। अब उसके बाद क्या है कि इन दोनों इंडेक्सेस के एलिमेंट को तो हमने रिवर्स कर दिया, तो हमें स्टार्ट को इंक्रीमेंट करना होगा ताकि वो इस इंडेक्स पे आ जाए, और एंड को डिक्रीमेंट करना होगा ताकि इस इंडेक्स पे आ जाए। तो स्टार्ट की वैल्यू क्या हो गई, शुरू में ज़ीरो थी, वन हो गई। एंड की वैल्यू क्या थी, थ्री थी, अब वो टू हो गई। तो अभी ये कंडीशन ट्रू है, स्टार्ट लेस देन है एंड से। तो अब हम सेम ही चीज़ की टेम्प में हमने क्या किया, टेम्प में हमने सेवन रख लिया और इस पे हमने एट कॉपी कर दिया और इस पे हमने सेवन कॉपी कर दिया, ठीक है। उसके बाद हमने स्टार्ट को इंक्रीमेंट कर दिया टू और एंड को डिक्रीमेंट कर दिया जो कि वन हो गया। अब ये कंडीशन फॉल्स हो गई, तो अब हम तो इस वाइल लूप में रहे ही नहीं, तो हम इस वाइल लूप के बाहर आ गए। और ये वाला मेथड मैंने कहाँ से कॉल किया था, मेन से, और मेन में हमने ये array as a argument pass किया था। अब उसको रिवर्स करने के बाद मैंने क्या किया, मैंने लूप चलाया ज़ीरो से एरे लेंथ तक, तो ये चलेगा एरे लेंथ माइनस वन तक, और हर एक में हम एरे की वैल्यू प्रिंट कर रहे हैं। तो हमने क्या किया, पहले ज़ीरो को प्रिंट किया, एरे की लेंथ क्या है चार, तो आई की वैल्यू अभी चार से कम है तो वन प्रिंट हुआ, उसकी वैल्यू फिर नेक्स्ट आइटरेशन में आई की वैल्यू हुई वन, तो अब ये प्रिंट हुआ। फिर इसके बाद आई की वैल्यू हुई टू, तो ये प्रिंट हुआ। फिर आई की वैल्यू हुई थ्री, तो ये प्रिंट हुआ। फिर आई की वैल्यू फोर हुई, जो कि ये कंडीशन वॉयलेट कर रही है, तो हम इससे भी बाहर आ गए। तो ये तो मैंने इस एरे का एग्जाम्पल दिया, बट हमें तो रिवर्स वाला प्रिंट करना है ना, तो यहाँ पर हमारा प्रिंट होगा नाइन, फिर एट, फिर सेवन, फिर वन। तो हम क्या करते हैं कि चलिए इस प्रोग्राम को रन करके देखते हैं कि इसका आउटपुट क्या आ रहा है। तो अब हम इस प्रोग्राम को अगर रन करेंगे तो इसका आउटपुट आया नाइन एट सेवन वन। तो अब इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करते हैं, तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है एक्चुअली ये ट्रावर्स कर रहा है एन बाई टू। अगर एरे का साइज़ एन है तो ये लूप चल रहा है एन बाई टू, लेकिन अगर हम जब बिग ओ नोटेशन में लिखते हैं तो हम इसे लिखेंगे बिग ओ एन, और अब इसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करते हैं, हमने कोई भी एक्स्ट्रा स्पेस तो यूज़ ही नहीं की, दो वेरिएबल यूज़ किए हैं, चाहे इनपुट कितना भी ग्रो हो जाए हमारे ये दो वेरिएबल्स तो चेंज नहीं होंगे, तो मतलब स्पेस कांस्टेंट है, तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी है ओ वन। तो इस tutorial के लिए बस इतना ही। इस tutorial में हमने डिस्कस किया कि कै-, कैसे हम दो पॉइंटर यूज़ करके एरे को रिवर्स करेंगे। तो इस कोड से रिलेटेड आपके जो भी डाउट हो वो आप मुझसे कमेंट सेक्शन के थ्रू पूछ सकते हैं। तो इस tutorial के लिए बस इतना ही। And for more such programming videos tutorial you can subscribe, uh, this channel, and also you can visit our website which is H T T P S colon slash slash web rewrite dot com. And thanks for watching this video. और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। Thank you.